गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज हम लोग पारिस्थितिकी और पर्यावरण के बारे में जानेंगे। तो देखते हैं, सबसे पहले इसका Introduction देखते हैं। पर्यावरण यह मुख्य रूप से दो बार शब्द से मिला है, यानी इंग्लिश में क्या नाम है इसको, इन्वायरमेंट। पर्यावरण मतलब क्या है हिंदी में, परि जोड़ आवरण, यानी हम लोग मान लेते हैं पृथ्वी, इसके चारों ओर फैला हुआ आवरण ही पर्यावरण है। सिंपल इतना ही इसका अर्थ है। इस वातावरण में सभी अवयवों में एक खास संतुलन होता है। जिस दिन यह संतुलन बिगड़ गया उस दिन न यह मानव के लिए रहने लायक रहेगा, न ही किसी जीव जंतु के लायक रहेगा। पर्यावरण संरक्षण की शुरुआत कब होती है? तो 1948 में the International Union for Conservation of Nature and Natural Resources की स्थापना के द्वारा आरंभ हुआ। यानी पर्यावरण संरक्षण यानी इन्वायरमेंट कंजर्वेशन की शुरुआत कब हुई? तो 1948 में। कब? तो the International Union for Conservation of Nature and Natural Resources की स्थापना के द्वारा। इसके बाद सम्मेलन क्या क्या हुआ? तो पेरिस में उन्नीस सौ अड़सठ में, फिर मानव पर्यावरण सम्मेलन, यही मील का पत्थर साबित होता है, जो जिसे हम लोग स्टॉकहोम सम्मेलन कहते हैं, जो उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ था। पृथ्वी शिखर सम्मेलन यानी रियो डी जेनेरो उन्नीस सौ बानवे, जो सबसे अधिक इसके बाद लाइट में आया। विश्व जलवायु सम्मेलन यानी क्योटो प्रोटोकॉल उन्नीस सौ संतानवे, बाली सम्मेलन 2007, स्टॉकहोम सम्मेलन 2019, और अभी हाल ही में हुआ था, होना तो था उसको चिली में, लेकिन न हो सका क्योंकि चिली में आंतरिक विद्रोह हो रहा था, जिस कारण इस, इस बार कहाँ हुआ था तो यह 2019 वाला कहाँ हुआ, हुआ तो यह ऑनलाइन ही, लेकिन इसको आयोजित किसने किया तो स्पेन के शहर मैड्रिड में हुआ। सहित दर्जनों अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलनों में पर्यावरण संरक्षण पर बहस हुई तथा पर्यावरण संरक्षण हेतु अनेक प्रावधान बनाए गए। 5 जून उन्नीस सौ बहत्तर को स्टॉकहोम में हुए प्रथम मानव पर्यावरण सम्मेलन में ही 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस घोषित किया गया। पर्यावरण से संबंधित समस्याओं और मसलों पर भारत सरकार ने चौथी पंचवर्षीय योजना के दौरान विशेष ध्यान देना शुरू किया। कब? तो चौथी पंचवर्षीय योजना। उन्नीस सौ बहत्तर में विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग के तहत राष्ट्रीय पर्यावरण आयोजना एवं समन्वय समिति यानी N C E P C, N C E P C का गठन किया गया। आगे देखते हैं जीव जंतु और वन, यह क्या है? तो भारतीय प्राणी विज्ञान सर्वेक्षण यानी जेड एस आई देश के उस तरह के सर्वेक्षण, खोज और अनुसंधान में संलग्न है जिसे देश की समृद्ध समृद्ध जंतु विविधता के ज्ञान में वृद्धि हो, यानी जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया यही नहीं कहा जाएगा इसको, भारतीय प्राणी विज्ञान सर्वेक्षण।
वर्ष 1916 में स्थापित जेड एस I का मुख्यालय कोलकाता में है और देश के विभिन्न भागों में इसके 16 क्षेत्रीय केंद्र हैं। भारतीय प्राणी विज्ञान ने हाल के ही वर्षों में अपने सर्वेक्षण और अध्ययन को पाँच प्रमुख कार्यक्रमों में समन्वित कर अपनी योजना को पुनर्गठित किया, जैसे राज्यों में जीव जंतुओं की स्थिति, संरक्षित क्षेत्रों के जीव जंतु, महत्वपूर्ण पारिस्थितिकी के जीव जंतु, लुप्त हो रही प्रजातियों के सर्वेक्षण की स्थिति, पारिस्थितिकी अध्ययन और पर्यावरण प्रभाव का अध्ययन। जेडएसआई ने 2005-6 के दौरान देश के विभिन्न राज्यों, केंद्र शासित प्रदेश में 101 व्यापक जीव जंतु चुनिंदा संरक्षित और सुरक्षित क्षेत्र शामिल किए थे, जिसमें तिब्बती जंगली गधा, लद्दाख के हिमालयी हिम मूसक पर दो सर्वेक्षण किए गए। राष्ट्रीय जीव जंतु संग्रह में पाँच सौ बानवे प्रजातियों के इक्यानवे ग्यारह हज़ार दो सौ पंचानवे जंतुओं को जोड़कर इसे और अधिक समृद्ध किया गया। पेरोमडी वर्ग, देखिए पेरोमडी वर्ग, यूरिटोमिडी वर्ग, डेफनिडी वर्ग के अनेक जंतुओं को नए खाद्य पदार्थों के रूप में खोजा गया। मरुस्थल पारिस्थितिकी यानी एरिड इकोसिस्टम या इसको कह सकते हैं डेजर्ट इकोसिस्टम, और क्षार जल यानी आर्द्र भूमि यानी वेटलैंड इकोसिस्टम तथा तटवर्ती अर्थात कोस्टल या मरीन इकोसिस्टम का अध्ययन किया गया। इसके अध्ययन दक्षिण पूर्वी तट की पुलिकट झील की मौसमी विविधता तथा जीव जंतुओं की संरचना पर अध्ययन से जू जूप्लांकटन यानी जू प्लांकटन के सात वर्ग, मोलस्का की पंद्रह प्रजातियों की छह प्रजातियां निर्धारित की गई थी। प्रजाति जो पेरिनिमेटेसी वर्ग का है, क्या नाम है, पेरिनिमेटेसी वर्ग का, महाराष्ट्र से एपोसाइनेट्स वर्ग तथा सिक्किम से एरिकर्सी वर्ग के पौधे उत्तरांचल से तिरानवे वर्ष बाद, महाराष्ट्र से पचास वर्ष बाद और सिक्किम से तीस वर्ष बाद संग्रहित किए गए थे। वन देखिए क्या होगा, तो भारतीय वन सर्वेक्षण हाल ही में 2019 वाला वन सर्वेक्षण का रिपोर्ट आया था, जिसके हिसाब से भी देश में चौबीस दशमलव छः पाँच परसेंट क्या है तो वन और वनावरण की स्थिति है। आइए देखिए, पर्यावरण मंत्रालय के अंतर्गत कार्य करने वाला ऐसा संगठन है जो देश के वन क्षेत्रों और वन संसाधनों से संबंधित सूचना एवं आंकड़े एकत्र करता है। इसके अलावा प्रशिक्षण, अनुसंधान एवं विस्तारण का कार्य भी यह संगठन करता है। एफएसआई देश के लिए विस्तृत स्टेट ऑफ फॉरेस्ट रिपोर्ट जो प्रत्येक दो वर्ष पर राष्ट्रीय वनस्पति नक्शे भी तैयार करता है। एफएसआई हर दस वर्ष बाद विषय केंद्रित नक्शे भी बनाता है। इन नक्शे के नक्शों के लिए राज्य सरकारों की ओर से जांच की जाती है। इस संगठन का मुख्यालय कहाँ है तो देहरादून में है, जिसको वन अनुसंधान अनु क्या नाम है, जिसको वन अनुसंधान संस्थान यानी एफ आर आई के रूप में जानते हैं। भारतीय वन सर्वेक्षण की अन्य गतिविधियाँ यानी फॉरेस्ट क्या नाम होगा इसका? तो Indian forest survey, forest survey of India, sorry. उपग्रह के द्वारा दिए गए चित्रों के माध्यम से वनस्पति नक्शे और विषय केंद्रित बनाना, वन क्षेत्रों की जांच, बढ़ने वाले स्टॉक और आकार का मूल्यांकन, कुछ चुने हुए राज्यों व केंद्र शासित प्रदेशों की वन सूची तैयार करना, राज्यों के विभिन्न स्तरों पर वन विभाग के कर्मचारियों व वन रक्षकों को आधुनिक वन संरक्षण तकनीकों का प्रशिक्षण देना, क्षेत्रीय N B F I S के विकास के लिए राज्यों यूटी प्रदेशों को परामर्श देना, राज्यों के वनों वन विभागों द्वारा चलाई जा रही तकनीकों और सूची का निरीक्षण एवं सहायता करना भी शामिल है। पर्यावरण मंत्रालय वन उत्पादों पर नीति निर्देश तैयार करेगा। मंत्रालय ने प्रयुक्त दरों और आयात शुल्कों के अध्ययन पर एक केंद्रीय दल की स्थापना भी की है, जिससे वस्तुओं के आयात जिनमें वन उत्पाद शामिल हैं के अध्ययन के साथ साथ विश्व व्यापार संघ के साथ समझौते के अंतर्गत वरीयता व्यापार यानी प्रीफरेंस ट्रीटी, मुक्त व्यापार से संबंधित बहुपक्षीय और द्विपक्षीय वार्ताएं आदि का अध्ययन किया जा सकेगा। संरक्षण यानी कंजर्वेशन, तो देखते हैं संरक्षण में किस तरह का संरक्षण होगा। तो सरकार के द्वारा बहुत तरह के कानून बनाए जाते हैं, उसमें किसी क्षेत्र यानी जंगल को घोषित कर दिया जाता है कि यह संरक्षित क्षेत्र है। सबसे पहले देखिए जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र। जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र स्थलीय और तटीय पारिस्थितिकी प्रणाली में अनुवांशिक विविधता बनाए रखने वाले बहुउद्देशीय क्षेत्र हैं। यूनेस्को के मानव और जैवमंडल यानी मैप, मैन एंड बायोस्फीयर कार्यक्रम के तहत इस क्षेत्र को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता मिली है। यूनेस्को द्वारा तैयार जैवमंडलीय आरक्षित क्षेत्र के विश्वव्यापी ढांचे में शामिल होने के लिए आरक्षित क्षेत्रों को कुछ निश्चित शर्तों और कुछ न्यूनतम मानकों को पूरा करना पड़ता है। इसके अंतर्गत विश्व की प्रमुख पारिस्थितिकी प्रणालियों प्रणालियाँ और भूदृश्य यानी लैंडस्केप आते हैं। इसके अंतर्गत विश्व की, हाँ आगे बढ़ते हैं। इसका उद्देश्य प्रमुख भूदृश्यों के संरक्षण और पौधों, जीव जंतुओं तथा सूक्ष्म जीवों की विविधता तथा संपूर्णता को बनाए रखना, सांस्कृतिक विरासत, सांस्कृतिक और पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी विज्ञान को बनाए रखने वाली आर्थिक और मानव विकास से संबंधित गतिविधियों को प्रोत्साहन देना और शिक्षा, सूचना का आदान प्रदान, अनुसंधान, निगरानी और प्रशिक्षण देना है। अब तक चौदह जैवमंडलीय आरक्षित क्षेत्र स्थापित किए जा चुके हैं, लेकिन वर्तमान में तो यह संख्या अठारह है। ये आरक्षित क्षेत्र कौन कौन देख लीजिए। नीलगिरी, नंदा देवी, नोकरेक, ग्रेट निकोबार, मन्नार की खाड़ी, मानस, सुंदरबन, सिमलीपाल, डिब्रू सैखोवा, देव दिहांग दिबांग, पंचमढ़ी, कंचनजंघा, अगस्त्यमलाई, फिर नया आया है अचानक मार, और भी बहुत सारे हैं, कुल मिलाकर भी वर्तमान में अठारह हैं। और यहाँ देखिए ये चार कौन कौन है, यानी यूनेस्को ने किनको किनको मान्यता दिया है, तो जो अठारह थे उसमें से यूनेस्को ने अभी वर्तमान में ग्यारह को मान्यता दे दिया है। यह पुराना है इसलिए इसमें दिया है नीलगिरी, सुंदरबन, मन्नार की खाड़ी और उत्तरांचल का नंदा देवी। और भी कितने हैं, तो कुल अभी अठारह में से ग्यारह को यूनेस्को ने क्या किया है, तो मान्यता दे दिया है। जब हम लोग पूरा पढ़ लेंगे इसके बाद में जब इसका सार निकालेंगे उस समय सबको हम लोग अपडेट करेंगे। आर्द्र भूमि यानी वेटलैंड। आर्द्र भूमि वह भू क्षेत्र है जो शुष्क और जलीय इलाकों से लेकर कटिबंधीय मानसूनी इलाकों में फैली है और जहां उथले पानी की सतह से भूमि ढकी रहती है। यह क्षेत्र बाढ़ नियंत्रण से प्रभावी है और तलछट कम करती है। ये क्षेत्र शीतकाल के लिए पक्षियों और जीव जंतुओं के शरणगाह हैं। विभिन्न प्रकार की मछलियों और जंतुओं के प्रजनन के लिए भी यह उत्तम क्षेत्र है। इनमें समुद्री तूफान और अधर के प्रभाव को सहन करने की ऊंची क्षमता होती है। यह समुद्री तटरेखा को स्थिर करती है और समुद्र द्वारा होने वाले कटाव से तटबंध की रक्षा करती है। इसके अलावा शैक्षणिक और वैज्ञानिक दृष्टिकोण से भी आर्द्र भूमि बहुमूल्य है। इनमें हमें टिकाऊ लकड़ी, जलावन, जानवरों का पौष्टिक चारा, वनस्पति और जड़ी बूटियाँ मिलती हैं। आर्द्र भूमि की पहचान तो उसके कुछ तत्व हैं, जैसे जब कोई क्षेत्र अस्थायी रूप से या समय समय पर जलमग्न रहता हो, जब कोई हाइड्रिक जल में पैदा होने वाली वनस्पतियों के बढ़ने में मददगार हो, जब किसी क्षेत्र में हाइड्रिक मिट्टी के लंबे समय तक संकुचित रहने से ऊपरी परत निक्षेप हो जाए, तो क्या है, तो वो सब वेटलैंड है। इन मापदंडों मानदंडों पर रामसर सम्मेलन में दलदली भूमि वाले क्षेत्र, जल भरण वाले इलाके, शुष्क प्रदेश, समुद्री तटबंध क्षेत्र और छः मीटर से कम ज्वार वाले क्षेत्रों को आर्द्र भूमि के रूप में परिभाषित किया गया है। इसके अंतर्गत कच्छ वनस्पतियाँ, प्रवाल, नदी मुहाना के संरक्षण के लिए मंत्रालय द्वारा उन्नीस सौ सतासी से एक कार्यक्रम चलाया जा रहा है। इस कार्यक्रम का उद्देश्य आर्द्र भूमि से प्राप्ति संसाधनों का अनुमान, देश के लिए आर्द्र भूमि की महत्ता, अनुसंधान एवं विकास गतिविधियों को बढ़ावा देना और इस समय 22 राज्यों में चिन्हित किए गए छियासठ आर्द्र भूमि क्षेत्रों के लिए कार्य योजना को बनाना और उन्हें लागू करना। इस कार्यक्रम में राज्यों के आर्द्र भूमि संरक्षण से संबंधित विभागों के से सदस्य लिए गए हैं। अभी हाल में क्या हुआ है, हाल में तो आर्द्र भूमि जो भारत में कितना था अभी तो छत्तीस, उसमें पहले छब्बीस था तो उसमें दस का विस्तार किया गया था, वो अभी अपडेट करना करेंगे हम लोग। आगे देखिए, हाल ही में इस कार्यक्रम के पैमाने में एक महत्वपूर्ण और बड़ा विस्तार किया गया है, जब राष्ट्रीय आर्द्रभूमि संरक्षण कार्यक्रम में शामिल किए जाने वाले आर्द्रभूमि क्षेत्रों की संख्या इक्कीस राज्यों में इकहत्तर हो गई, जबकि उन्नीस सौ सतासी में इनकी संख्या मात्र इक्कीस थी। कच्छ वनस्पतियाँ, कच्छ यानी ये तटीय वनस्पतियों के बारे में पूछ रहा है, तो मैंग्रोव विश्व के उष्ण तथा उपोष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों की क्षार सह वानिकी परिस्थितिकी व्यवस्था है।
ये बड़ी तादाद में पौधों और जीव जंतुओं की ऐसी प्रजातियों के संग्रहण क्षेत्र हैं जो लंबे विकास क्रम में आपस में संबंध रहे हैं, जिनमें क्षार सहन यानी लवणीय पानी जो है उसको सहन करने की क्षमता है। ये समुद्री तटरेखा को स्थिर करती हैं, समुद्र द्वारा हो रहे कटाव से तटबंध की रक्षा करती है। कच्छ वनस्पतियाँ समूचे भारतीय समुद्र तट पर परिरक्षित मुहानों, ज्वार खाड़ियों, पश्च जल यानी ब्रैकिश वाटर, क्षार दलदलों और दलदली मैदानों में पाई जाती हैं। ये धारणीय मत्स्य क्षेत्र यानी मत्स्य पालन के लिए भी महत्वपूर्ण है। हाल में कमजोर कच्छ वनस्पति पारिस्थितिकी को मानवीय और जैविक दबाव सहन करना पड़ रहा है, जिससे जैव समुदाय का नुकसान हुआ और जीव जंतु तथा उनके प्रवास का मार्ग प्रभावित हुआ है। पर्यावरण मंत्रालय उन्नीस सौ सतासी से कच्छ वनस्पति संरक्षण कार्यक्रम चला रहा है। इसे कच्छ वनस्पति संरक्षण और प्रबंध योजना के अंतर्गत अड़तीस कच्छ वनस्पति क्षेत्रों की पहचान की गई है, जिसमें राष्ट्रीय कच्छ वनस्पति व प्रवाल भित्ति समिति की अनुशंसा और उनके अनूठे पारिस्थितिकी तंत्र और जैव विविधता के आधार पर इन कच्छ वनस्पति क्षेत्रों की पहचान की गई है। प्रबंधन कार्य योजना यानी एम ए पी के तहत कच्छ वनस्पति को बढ़ाना, बचाने, प्रदूषण की रोकथाम, जो जो अच्छी अच्छी बात है वो किया जाएगा। इसके अलावा केंद्र शोध और विकासात्मक गतिविधियों के लिए भी कार्य होगा। देश में बत्तीस वर्गों अट्ठाईस समूहों में कच्छ वनस्पति की उनहत्तर प्रजातियां हैं। यही नहीं, भारत है दुनिया के उन चुनिंदा देशों में है जहां कुछ कच्छ वनस्पतियों की सर्वश्रेष्ठ प्रजातियां पाई जाती है। मंत्रालय ने उड़ीसा में राष्ट्रीय कच्छ वनस्पति अनुसंधान संस्थान, याद कीजिए कहाँ तो उड़ीसा में में है। दो कच्छ वनस्पतियां भारत में लुप्त होने के कगार पर है। उनमें एक तमिलनाडु का पिचावरम में पाई जाने वाली राइजोफोरा अन्नामलायना और दूसरी है और दूसरी है उड़ीसा के भीतरकनिका में पाई जाने वाली हेरोटेरिया कनिकसिस। यूनेस्को के जैवमंडलीय आरक्षित क्षेत्रों की विश्व सूची में पश्चिम बंगाल के सुंदरवन को भी शामिल किया गया है। एक है प्रवाल भित्ति यानी कोरल रीफ्स। तो प्रवाल भित्ति इसको क्या कहेंगे? मूंगे की चट्टान। यह उथले पानी की उष्णकटिबंधीय सामुद्रिक पारिस्थितिकीय प्रणाली होती है, यानी ट्रॉपिकल क्षेत्र में मुख्यतः पाया जाता है। उच्च जैव मांस उत्पादन और समृद्ध वनस्पति व जीव जंतुओं की विविधता इनकी विशेषता होती है। भारतीय उपमहाद्वीप में इन प्रवाल भित्तियों को प्रतिबंधित क्षेत्रों के पूर्वी और पश्चिमी तटों के साथ बांटा गया है, यानी भारत के यह पूर्वी तट होगा और यह पश्चिमी तट। मन्नार की खाड़ी, पाक की खाड़ी में तथा अंडमान निकोबार द्वीप समूह में प्रवाल भित्तियाँ पाई जाती है। यह प्रवाल का यानी प्लेटफॉर्म या प्रिंजिंग भित्तियाँ कच्छ की खाड़ी, एटॉल भित्ति कहाँ है तो लक्षद्वीप में पाई जाती है। पहले क्या होगा? प्रवाल, तो प्रवाल इसको पहले यह इस तरह से बनेगा, यानी बैरियर, यानी तट के साफ पे सीधा बनेगा, जिससे वह तट पर जाने का मार्ग अवरुद्ध करेगा। यह मुख्यतः कहाँ है तो यह मन्नार की खाड़ी और पाक की खाड़ी में पाई जाती है, इसको कहेंगे प्रवाल भित्ति। उसके बाद होगा एक प्लेटफॉर्म, यानी कि बीच में इसी तरह की यहाँ पे खड़ा हो गया, यहाँ पर लैंडस्केप बन रहा है। और तीसरा होता है सबसे विकसित, इसको कहते हैं एटोल, यानी कि द्वीप के चारों ओर और द्वीप से ऊंचा हो जाए, यानी द्वीप को ही सबमर्ज कर देगा, बीच में पानी हो गया और चारों तरफ यह एटोल के रूप में यानी द्वीप के रूप में विकसित हो गया।
तो चार भित्तियों की पहचान की गई है। कौन कौन है भारत में? तो मन्नार की खाड़ी, अंडमान व निकोबार द्वीप समूह, लक्षद्वीप समूह और कच्छ की खाड़ी। मंत्रालय हिंद महासागर में अंतर्राष्ट्रीय कोरल रीफ इनिशिएटिव और वैश्विक कोरल रीफ निगरानी तंत्र और कोरल रीफ डिग्रेडेड कार्रवाई को केंद्र बिंदु भी माना है। यूनेस्को के जैवमंडलीय आरक्षित क्षेत्रों की विश्व सूची में तमिलनाडु के मन्नार की खाड़ी के प्रवाल भित्ति क्षेत्र को भी शामिल किया गया है। कच्छ वनस्पतियों और करवाल सॉरी प्रवाल भित्तियों की राष्ट्रीय समिति ने अंडमान निकोबार, लक्षद्वीप, कच्छ और मन्नार की खाड़ी इन क्षेत्रों में गहन संरक्षण और प्रबंधन की सिफारिश की थी। आइए अब हम लोग देखेंगे जैव विविधता। जैव विविधता मतलब क्या कि जो वहाँ पर जीव जंतु है उसमें कितना वेराइटी क्या है जीव जंतु है। देखिए सजीव संगठनों सजीव संगठकों में परिवर्तनशीलता और पारिस्थितिकी जटिलता है, जिनमें प्रजातियों तथा पारिस्थितिकी प्रणाली के अंतर्गत और उनके बीच की विविधता शामिल है। खाद्य, औषधि और उद्योगों में होने वाली खपत का जैविक विविधता से सीधा संबंध है। भारत विश्व के उन सत्रह विशाल जैविक विविधता वाले देशों में शामिल है जहां दुनिया के साठ से सत्तर परसेंट जैव विविधता पाए जाते हैं। भारत में 18 फरवरी उन्नीस सौ चौरानवे को जैविक विविधता संबंधी अंतर्राष्ट्रीय संधि यानी सीबीडी का भारत ने समर्थन किया था। उसी वर्ष मई में भारत उसका सदस्य बन गया। जैव विविधता के संरक्षण और सतत उपयोग को बढ़ावा देने हेतु यह संधि एक अंतर्राष्ट्रीय कानून का काम करती है और विकसित और विकासशील देशों के बीच इनकी लागत और लाभ का बंटवारा सुनिश्चित करने के साथ साथ स्थानीय लोगों द्वारा की जा रही पहल को भी प्रोत्साहित करती है। जैव विविधता के संरक्षण से संबंधित मामलों को देखने के लिए बनाई गई एजेंसियों में समन्वय सुनिश्चित करने के लिए एक जैव विविधता संरक्षण योजना तैयार किया गया। इस योजना के अंतर्गत इनकी समीक्षा, निगरानी, विकास शामिल है। योजना के तहत उठाए गए कदम क्या क्या कदम है तो देखिए इसमें क्या करेंगे तो पारिस्थितिकी संसाधनों पर निर्भर रहने वाले लोगों के जीवन यापन और पारिस्थितिकी सुरक्षा से संबंधित दस्तावेजों को तैयार कर तैयार करने के लिए एक व्यापक राष्ट्रीय जैविक विविधता कार्यनीति और कार्य योजना तैयार की गई। इसका मुख्य उद्देश्य क्या था? जैव विविधता का संरक्षण और उसके सतत उपयोग के लिए एक राष्ट्रीय योजना बनाना। एनबीएसपी कार्य योजना पर एक रिपोर्ट मंत्रालय को पेश की गई और यह रिपोर्ट कार्य योजना तैयार करने में प्रयुक्त की जाएगी। जैव विविधता अधिनियम 2002 याद कर लीजिए, इसी तरह से पूछता है जैव विविधता अधिनियम कब आया था तो 2002। एक अक्टूबर 2003 को गजट अधिसूचना के अनुसार चेन्नई में एक राष्ट्रीय जैव विविधता प्राधिकरण स्थापित किया गया है। इस अधिनियम में जैव विविधता में संरक्षण से संबंधित किसी भी मामले को देखने के लिए राज्य स्तरीय बोर्ड और स्थानीय जैव विविधता प्रबंधन समितियों को स्थापित करना शामिल किया गया। जैव विविधता से संबंधित जो सत्रह देश प्रमुख है जैसे बोलीविया, ब्राजील, चीन, Colombia, Costa Rica, Congo गणतंत्र, Ecuador, Bharat, Indonesia, Kenya, Madagascar, Malaysia, Philippines, मैक्सिको, दक्षिण अफ्रीका और वेनेजुएला ने मिलकर बृहद विविधता वाले like minded mega diversity countries नाम से एक संगठन बनाया है। इसके अंतर्गत विश्व की लगभग सत्तर परसेंट जैव विविधता आती है और इस संगठन को संयुक्त राष्ट्र और अन्य अंतर्राष्ट्रीय मंचों से मान्यता प्राप्त है। भारत मार्च 2004 में तथा 2006 तक एल एम एम सी का अध्यक्ष रह चुका है, यानी 2004 से 2006 तक। मेगा डाइवर्स कंट्री की बात हो रही है। आगे देखते हैं, जैव सुरक्षा पर कार्टाजेना, यहाँ लिख दिया काटागिनी, कार्टाजेना संधि। यह क्या है? जीव विज्ञान विविधता यानी बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी पर हुए सम्मेलन के तत्वावधान में सजीव परिष्कृत संगठनों यानी लिविंग मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म। कार्टाजेना कहाँ है? तो कार्टाजेना कमेंट कीजिएगा, कार्टाजेना मेरे हिसाब से तो जापान में है, के इस्तेमाल, संचालन और सुरक्षित स्थानांतरण की दिशा में पहला अंतर्राष्ट्रीय विनियामक था यह, यानी समझौता है। इसके अलावा मंत्रालय ने कुछ अन्य योजनाएं भी क्रियान्वित की है, जैसे टेक्सोनॉमी में क्षमता विकास पर अखिल भारतीय समन्वित कार्य योजना और वनस्पति उद्यानों को सहायता तथा औषधीय पौधों का संरक्षण आदि करना है। कुछ देख लेते हैं। वन संरक्षण नीति और कानून। वन पुनरुपयोगी संसाधन है और ये आर्थिक विकास में महत्वपूर्ण योगदान देते हैं। पर्यावरण को सुधारने में वनों की बहुत भूमिका है। देश में अभी कितना वन है? देश में बहुत अधिक वन है, इससे ज़्यादा वन है। इसको फॉरेस्ट वन रिपोर्ट 2019 के नाम से हमने एक वीडियो बनाया था, उसमें देख लीजिएगा। उसमें अभी वर्तमान में देश में वन कितना है? तो देश में भी लगभग चौबीस दशमलव छः पाँच परसेंट कुल वन एंड वनावरण है, जिसमें वनों का मात्रा लगभग बाईस परसेंट से कम है और शेष वनावरण है, यानी जो पौधे का जो कैनोपी है उसको माना जाता है। तो हम लोग उसका भी अगली बार देखेंगे डिटेल से। इसमें वनों को बांटा जाता है, एक सघन वन, एक होता है विरल वन यानी खुले वन, और एक मध्यम वन होता है यानी घने वन कहेंगे उसको। और फिर होता है कि वन है तो वन किस राज्य में सबसे अधिक है, तो क्षेत्रफल की दृष्टि से मध्य प्रदेश में, परसेंट वाइज मिजोरम में सबसे अधिक है, लेकिन अब यूनियन टेरिटरी में नाम किसका, तो लक्षद्वीप का आता है। इसी तरह मैंग्रोव वन, तो मैंग्रोव वन सबसे अधिक कहाँ है, तो यह सुंदरवन यानी पश्चिम बंगाल, उसके बाद गुजरात का स्थान आता है। इसमें भी देखेंगे कि यह कहाँ कितना आता है, तो सबसे अधिक तो, और इसमें भी बढ़वार हुआ है। और वन नीति और कानून, तो भारत उन कुछ देशों में शामिल है जहाँ अठारह सौ चौरानवे से ही वन नीति लागू है। इसे उन्नीस सौ बावन और उन्नीस सौ अट्ठासी में संशोधित किया गया। संशोधित वन नीति का मुख्य आधार वनों की सुरक्षा, संरक्षण और विकास है। इसके मुख्य लक्ष्य हैं पारिस्थितिकीय संतुलन के संरक्षण और पुनर्स्थापना द्वारा पर्यावरण संतुलन को बनाए रखना, प्राकृतिक संपदा का संरक्षण, नदियों, झीलों और जलाशयों के संरक्षण क्षेत्र में कटाव और वनों के क्षरण पर नियंत्रण, राजस्थान के रेगिस्तानी इलाकों तथा तटवर्ती क्षेत्रों में रेत के टीलों का विस्तार को रोकना, व्यापक वृक्षारोपण और सामाजिक वानिकी कार्यक्रम के जरिए वन वृक्षों के आच्छादन में महत्वपूर्ण बढ़ोतरी करना, ग्रामीण और आदिवासी जनसंख्या के लिए ईंधन की लकड़ी, चारा तथा छोटी मोटी वन उपज आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए कदम उठाना, राष्ट्रीय आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए वन उत्पादों में वृद्धि करना, इन उद्देश्यों की पूर्ति के लिए वर्तमान वनों पर दबाव कम करने के लिए बड़े पैमाने पर कहाँ गया बड़े पैमाने पर आम जनता विशेषकर महिलाओं का अधिकतम सहयोग हासिल करना है। इसमें राष्ट्रीय वन अधिनियम उन्नीस सौ सत्ताईस, क्या नाम है, उन्नीस सौ सत्ताईस के लागू होने के बाद वनीकरण के क्षेत्र में कई वैचारिक बदलाव आए हैं। लिहाजा इस अधिनियम में सुधार की आवश्यकता महसूस की गई है। क्या है देखते हैं। वनों और वन्य जीवन क्षेत्र के कामकाज की समीक्षा के लिए वन और पर्यावरण मंत्रालय ने सात फरवरी 2003 को राष्ट्रीय वन आयोग का गठन किया। इस आयोग का कार्यकाल 2006 तक बढ़ाया गया था। वन संरक्षण अधिनियम 1980 के प्रावधानों के अंतर्गत वन भूमि को गैर वन भूमि में बदले जाने से पहले केंद्र सरकार की अनुमति आवश्यक है, यानी बिना केंद्र की अनुमति के कुछ न हो सकता है। क्षेत्रीय मुख्य वन संरक्षकों को पाँच हेक्टेयर तक की वन भूमि को गैर वन प्रयोजनों के लिए मंजूरी देने का अधिकार प्राप्त है, लेकिन इसमें उत्खनन व अवैध कब्जे को नियमित करने का अधिकार शामिल न है। इन संरक्षणों को राज्य सलाहकार समूह के परामर्श से पाँच से बीस हेक्टेयर की तक की भूमि के मामले पर विचार करने का भी अधिकार है। मंत्रालय ने वन संरक्षण नियम 2003 को अधिसूचित कर उन्नीस सौ इक्यासी में पारित अधिनियम को संशोधित किया है। तो आशा करते हैं कि यह प्रयास अच्छा लगे तो जरूर लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।